गुड बॉर्निंग वेलकम टू रोबस्ट न्यूज रोबस्ट न्यूज में आपका स्वागत है सत्पाल मलिक ने बहुत बड़ा खुलासा किया है इस खुलासा को सुनने के लिए चैनल पर बने रहें मोदी के इस गोदिब मेडिया जुग में हम खबरों को बहुत ही बारिकी से खोज कर लाते हैं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बने रहें इस चैनल पूर्स ताच के बाद सत्पाल मलिक बोले पुलवामा पर बोलने के चलते उत्पिडन हो रहा है CVI ने जम्मू कस्मीर में कथिक बीमा घोटा ले मामले में पुर्व राजपाल सत्पाल मलिक से नई दिल्ली में उनके आवास पर पूश्ताच की मलिक ने कहा कि वो इस मामले में सिकायत करता है CVI को सिकायत करता से इस तरह से सवाल पूशने की ज़रत नहीं है केंद्रिय जाच बीरो CVI ने बीते सुक्रुवार 28 अप्रेल को जम्मू कस्मीर के पुर्व राजपाल सत्पाल मलिक से उनके नई दिल्ली स्थीत आवास पर पूश्ताच की मलिक ने कहा कि 2019 के पुलवामा आतंकी हमले के दोरान नरंदर मोधी सरकार की भुमिका पर दवायर को दिये इंटर्विव के दोरान उन्हें ने जो बताया उसे लेकर यह उत्पिडन था पता चला है कि बीते सुक्रवार को CBI ने मलिक से रिलाइंस जनरल इंसुरेंस इसकीम और राम माधाव को लेकर कुल चार घंटे तक पूश्ताच की मलिक ने कहा मैं इस मामले में सिकायत करता हूँ CBI को सिकायत करता से इस तरह से सवाल पूचने की ज़ुरत नहीं है मैंने पुलवावा पर जो कहा है उसके कारण यह केवल उत्पीडन हो रहा है फरवरी 2019 में जम्मू कस्मीर के पुलवावा में सुरक्षा वाहनों के काफिले पर हुए आतंगवादी हमले में केंद्रिया रिजव प्रिस बल CRPF के 40 जवान सहीद हो गए थे मलिक ने कहा कि वह इस खुलासों को दोहराने से नहीं हिचकेंगे उन्होंने कहा मैं यह कहना जारी रखूंगा मैं उसे पूरे उत्तर भारत का दोरा करूंगा और दक्षिन का भी चुनाओ तक मैं इसे जारी रखूंगा मैं इस मुद्दे को बोफोर्ष की तरह जिंदा रखूंगा पुल्वामा और यह सब वास्तों में लोगों के दिलों दिमाग में घर कर चुका है आगामी चुनाओ में उन्हें उखार फेका जाएगा मलिक ने कहा कि CBI से उनसे भविश की किसी पूच्टाश के बारे में कोई जानकरी नहीं दे मालूम हो कि सत्पाल मलिक ने दवायर को दिये गए इंटर्व्यू में दावा किया था कि फरवरी 2019 में पुल्वामा आतंग की हमले को रोका जा सकता था अगर केंदर ने CRPF करमचारियों को अस्थांतरित करने के लिए उनके द्वारा किये गए विमान के अनुरोध को ठुकराया नहीं होता उन्होंने यह भी कहा था कि अगर सरकार की लापरवाही और अक्षमता नहीं होती तो इस गट्ना को रोका जा सकता था मलिक ने कहा था कि उन्होंने जब यह मुद्दा उठाया था तो प्रदान मंतरी नरंदर मोदी और राश्ट्री सुरक्षा सलाकार अजीत डोवाल ने उन्हें चूप रहने के लिए कहा था इसके करीब एक हपते बाद 21 अपरेल को सीवी आई ने सत्पाल मलिक को जम्मू कस्मिर में एक बीमा योजना से जुड़े कथिक भरष्टाचार के मामले में उन्होंने पूछताच के लिए बुलाया था ब्रष्टाचार का यह मामला जम्मू कस्मिर में अनिल अंबानी के निर्तिवतोग वाली इजिनास जनरल इंसुड़ेंस से जुड़ी एक बीमा योजना में अनिमित्याओं के आरोपों से जुड़ा है मलिक दौरा मामले में उन्हें रिश्वत देने के प्रयास के आरोप लगाने के बाद इस समद में केर्स दरज किया गया था मालों हो कि अक्टूबर 2021 में पहली बार मलिक में आरोप लगाया था कि जम्मु कस्मीर के राजपाल के कार्जकाल के तोर पर उनके कार्जकाल के दोरान उनसे कहा गया था कि यदि वह अम्बानी और RSS से संबंद एक वैक्षी कि दो फाइलों को मंजूरी दें तो उन्हें रिश्वत के तोर पर 300 करोर रुपे मिलेंगे लेकिन उन्होंने सौधे को रद कर दिया था मलिक न दावायर के इंटर्व्यू से पहले इस घटना का जिक्र पत्रकार परशांत टंडन को दिये गए एक साक्षतकार में भी किया था इंटर्व्यू में उन्होंने बताया कि सौधे में ज्यादा रूची रखने वाले RSS पतादिकारी राम माधाव थे इसके परशारन के बाद माधाव ने मलिक को मानहानी का नोटिस भेजा था मलिक न दावायर के इंटर्व्यू से पहले इस घटना का जिक्र पत्रकार परशांत टंडन को दिये गए एक साक्षतकार में भी किया था इंटर्व्यू में उन्होंने बताया कि सौधे में ज्यादा रूची रखने वाले RSS पतादिकारी राम माधाव थे इसके परशारन के बाद माधाव ने मलिक को मानहानी का नोटिस भेजा था मार्च 2022 में जम्मू कस्मीर के उपराजपाल मनोस जहां ने कहा था कि मलिक दोरा लगाए गया आरोप गंबीर हैं और परशासन ने इस मामले को CBI को सोपने का फैसला किया है CBI ने इस संबंद में दो केस दरज किये थे सत्यपाल मलिक भाजपानेता हैं और ना केवल जम्मू कस्मीर बलकि चार अन्य राज़ों के राजपाल रह चुके हैं इस न्यूज को एंगलिश में सुनने के लिए चैनल पर बेने ले हैं प्लीज ये टून तो इस चैनल तो लिसन दिस नूज इंगलिश इस में पर वाजपाल मलिक अटर CBI विजित तो इस हूँज I am the complainant in the Reliance Insurance case, there is no need for the CBI to ask the complainant question in this manner, the former J&K governor said question by the Central Bureau of Investigation at his house in New Delhi, today, April 28, former Jammu and Kashmir governor Satyapal Malik said that this was harassment over what he told the wire in an explosive interview, won the Narendra Modi government role during the Pulau Amar terror attack of 2019. 1 April 21, Malik was informed by the CBI that he would be questioned on the Reliance Insurance issue, the scheme that RSS and BJP leader Ram Madhav was illegally pushing Malik to pass while he was the governor of Jammu and Kashmir and which Malik cancelled. Malik is a BJP leader and has been governor not just of Jammu and Kashmir but for other states. In the interview to The Wire, Malik had said that he had sent a letter asking for liberal changes to the insurance scheme, which he said prompted a visit from an upset mother to his house. Today, CBI is learned to have quizzed Malik over the Reliance Insurance Scheme, one whose interest to the deal was struck and owned Ram Madhav for a total of four hours. I am the complainant in this case. There is no need for the CBI to ask the complainant question in this manner. This is only harassment because of what I have said one Pulau Amar. Malik said. Malik said. In the interview to The Wire, Malik had said that he had sent a letter asking for liberal changes to the insurance scheme, which he said prompted a visit from an upset mother to his house. Today, CBI is learned to have quizzed Malik over the Reliance Insurance Scheme, one whose interest to the deal was struck and owned Ram Madhav for a total of four hours. I am the complainant in this case. There is no need for the CBI to ask the complainant question in this manner. This is only harassment because of what I have said one Pulau Amar. Malik said. In The Wire interview, Malik had said that Prime Minister Narendra Modi and National Security Adviser Ajith Dowal asked him to keep quiet when he had told them in the aftermath of the terror attack that killed 40 CRPF Javans that the government's decision to not sanction a helicopter is what may have led to the outcome. Today, Malik said that he will not stay away from repeating these revelations. I will continue saying it. I will tour the whole of North India and the South also till election. I will keep this going. I will keep this issue alive like before. Puluwama and all these have really shifted down to the people. They will be thrown out in the forthcoming election. He said. Malik said the CBI has not spoken to him of a future visit. . Thanks to the audience and the listener. . झाल झाल